हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल शाइनिंग स्टार्स और आज की वीडियो है नेला डिजाइन के बारे में मैंने मेरे इंस्टेग्राम अकाउंट पर कुश्चन पूचा था कि मेरी नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहोगे और वोट आया था नेला बताऊंगी और यह वीडियो में विडाउट टूल्स बना रही हूँ यानि कि अगर आपके पास टूल्स नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है आप घर पर जो चीजे महुद होती है उन्हीं चीजों से आप बहुत ही ज़्यदा अट्राक्टिव लुक क्रियेट कर सकते हो आप लोग भी ट्राय कर सकते हो फ्रेंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जो मेरी अगली वीडियो होंगी आने वाली उसका नोटिफिकेश के कमेंट सेक्शन में भी आप कमेंट कर सकते हो या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी कमेंट कर सकते हो अगर आपके पास कोई आईडिया है या आप कोई और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो तो आप चाहो तो वहां भी मुझे मेसेज कर सकते हो मिल जाएगी आपको सब्सक्रेइब नहीं करते हो तो चेक करें कियों कि मैं अपने डिस्क्रेप्शिन बॉक्स में अपने वीडियो से रिलेटेड कुछ बाते लिखती हूं यानिणी कि आप पड़ोगे तो आपको समझ आ जाएगे कि मैं वीडियो में क्या बताने वाली हूँ और क्या दिखाने वाली हूँ और उसके अलावा मैंने अपने कुछ प्लेलिस्ट की लिंक्स दे रखी हैं वहाँ पर तो आप चाहो तो उस पर क्लिक करके आप मेरे कोई भी प्लेलिस्ट पर सीधा विजिट कर सकते हो तो क्यामरा पर दिखाई नहीं दे रहा था और यह स्टार्स है छोटे-छोटे डिकोरेशन परपस के लिए आपको यह मिल जाएंगे एजीली मार्केट में तो यह मैंने मार्केट से ही पर्चेस किया था और यह 10 रुपीज में मुझे मिला है और यह रहा ट्रांस्पेरेंट न जैसे के मैंने कहा था कि विदाउट टूल्स में यह नेलार्ट क्रियेट करने वाली हूँ तो इसलिए मैं यहां पर प्लग कर यूज कर रही हूँ और उसके अलावा डेकोरेशन परपस के लिए भी मैंने कुछ जादा एक्सपेंसिव चीजे नहीं खरीदी है वो जो मैंने चोटा सा प्रोड़क्त जो डेकोरेटिव परपस के लिए यूज किया जाए अब वो भी परचेस कर सकते हो रिंग फिंगर पे मैंने ट्रांस्पेरेंट नेल पेंट लगाया है और उसके उपर मैं यह स्टार लगा रही थी प्लककर से लेकिन यह प्लककर की पकड़ में आय इतनी मोटी लेस नहीं सिर्फ इसके अंदर का एक पार्ट यूज करने वाली हूँ यह देखिए आप किस तरह से शाइन कर रही है तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको कि मैं कैसे यूज करूंगी इसे और यह रहा चोटा सा टुकड़ा यह पूरा मैंने काट के इसको इस लेस को आप अपने नेल पर रखकर पहले मेजर्मेंट ले लो और उसके बाद फिर उसके हिसाब से कट करो यहाँ पर मैं ले चुकी हूँ इसलिए मैं सीधा सीधा कट कर रही हूँ और इसे भी चिपकाने के लिए मैं यहाँ पर ट्रांस्पेरेंट नेल पेंट का यूज़ कर रही हूँ यह मैंने चिपका दिया और अब मैं अगला वाला भी ऐसे ही चिपका दूँगी यह भी चिपका दिया मैंने और देखे कितना प्यारा लुक लग रहा है कितना ब्यूटिफुल स्टनिंग दिखाए दे रहा है और बहुत ही लक्जिरिस लुक क्रियेट हो रहा है इससे और देखने से ऐसे लग ही नहीं रहा है कि आपने यह लुक घर में त्यार किया होगा और यह मैं इसको सिक्यूर करने के लिए यहां पर ट्रांसपेंट नेल पेंट यूज कर रही हूँ तो यह मैं दोनों के उपर अप्लाइ करूंगी ताके यह सिक्यूर हो जाए और अपनी जगा से हलेना देखें यह कितना प्यारा लग रहा है मैं खरीब सी भी दिखाती हूँ आपको गाइस कमेंट करना मत भूलिएगा कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और यह देखिए इसकी शाइन देखिए आप किस तरह से यह शाइन हो रहा है देखने के बाद कोई भी बोली नहीं सकता है कि यहाँ पर मैंने लेस का एक पार्ट यूस किया है देखने से ऐसा लगी नहीं रहा है कि यह नेलाट घर पर किया गया हो तो I hope friends कि आप सभी को मेरा ये वीडियो बेहत पसंद आया होगा बाई गाइस थैंक्स फर वाचिंग